The Live TV, सच सबसे आगे।
नमस्कार, the live TV आप देख रहे हैं, आपके साथ मैं हूँ आदित्य कुमार। भारत देश की एक परंपरा के बारे में तो आपको पता ही होगा, अतिथि देवो भव, यानी जो हमारे यहाँ मेहमान आते हैं हम उनको अतिथि समझते हैं, उन्हें देव का दर्जा देते हैं। लेकिन फिलहाल जय श्री राम का नारा लगाने वाले छात्र शायद ये भूल गए हैं कि अतिथि का कैसे सम्मान करना चाहिए। आपने देखा कैसे यूनिवर्सिटी में नाइजीरियन छात्रों के नमाज पढ़ने की वजह से जय श्री राम का नारा लगाकर विरोध किया गया और बवाल खड़ा किया गया। उसके बाद नाइजीरियन छात्र वहाँ से चले गए हैं। अब इसके बाद यह सवाल खड़ा हो रहा है कि आखिरकार क्या वजह है कि नाइजीरियन छात्र जब यहाँ पढ़ने आए हैं और वो यहाँ पढ़ाई कर रहे हैं, उसके बाद इस तरीके की चीजें उनके साथ की जा रही है, ये सवाल खड़े हो रहे हैं। अशोक सेवन ने टाइम्स ऑफ इंडिया की खबर ट्वीट की है, टाइम्स ऑफ इंडिया को उस खबर को ट्वीट किया है जिसमें बाकायदे लिखा हुआ है कि 60 Nigerians flee Gurugram campus after thrashing. मतलब सीधे तौर पर इसका मतलब है कि गुरुग्राम कैंपस से 60 नाइजीरियन लोग फरार, यानी 60 लोग नाइजीरियन जो थे उन्होंने छोड़ दिया है वो गुरुग्राम का जो कैंपस है यूनिवर्सिटी का, वो छोड़ गए हैं जहाँ पर मारपीट हुई है। उस कैंपस का नाम है गुरुग्राम की जीडी गोयनका यूनिवर्सिटी। वहाँ से वो 60 छात्र जो है वो फरार हो गए हैं, नाइजीरियन छात्र वो इसलिए फरार हो गए हैं क्योंकि उनको यहाँ जान का खतरा लग रहा था, जय श्री राम का नारा लगाकर लोग उन्हें परेशान कर रहे थे। अशोक सेवन ने ट्वीट करते हुए बाकायदे लिखा है कि नाइजीरियाई छात्र पिटाई के बाद दिल्ली के पास विश्वविद्यालय परिसर छोड़कर चले गए हैं। पिछले एक महीने से तनाव चल रहा है, जब नाइजीरियाई छात्रों ने विश्वविद्यालय के फुटबॉल मैदान पर नमाज अदा की और जय श्री राम भीड़ ने इसका विरोध किया, यानी जय श्री राम का नारा लगाकर विरोध किया गया इन इन बच्चों का, इन नाइजीरियन छात्रों का जो अपने धर्म के अनुसार वहाँ पर नमाज अदा कर रहे थे। उसके बाद मारपीट भी हुई और भी चीजें निकलकर सामने आई, जिसके बाद अब वो यहाँ से फरार हो गए, यानी यहाँ से वो छोड़कर चले गए। और बवाल की कुछ तस्वीरें भी सामने आई हैं, वो भी हम आपको दिखाना चाहते हैं। ये आप देखिए किस तरीके से डंडा लेकर ये किया गया है। Nigerian student are being attacked in a university campus near Delhi. 3000 Nigerian student comes to study in India paying money. 50,000 India Indians live in Nigeria to make money. यानी इसका सीधा मतलब मैं आपको बता दूँ, हिंदी रूपांतर बताता हूँ कि दिल्ली के पास यूनिवर्सिटी कैंपस में नाइजीरियाई छात्रों पर हमला हो रहा है।
तीस हजार नाइजीरियाई छात्र पैसे देकर भारत में पढ़ने आते हैं, यानी तीस हजार नाइजीरियाई छात्र जो है वो भारत में पढ़ने आते हैं। पचास हजार भारतीय पैसे कमाने के लिए नाइजीरिया में रहते हैं और इससे नाइजीरिया और भारत का संबंध मजबूत है। लेकिन इस तरीके से ये जो हमला हो रहा है, आप तस्वीरें देख लीजिए कि ये नाइजीरियन स्टूडेंट्स पर यह अटैक किया जा रहा है यूनिवर्सिटी कैंपस नियर दिल्ली। आप अंदाजा लगाइए किस तरीके से कैंपस में देखिए पत्थरबाजी हो रही तस्वीरें आपकी स्क्रीन पर, तस्वीर देखकर आप अंदाजा लगाइए क्या माहौल पैदा कर दिया गया है, कैसे ये जो जहर है जो अभी तक सड़कों पर दिखाई दे रहा था, अभी तक ये रैलियों में दिखाई दे रहा था, अब वो छात्रों के नसों के अंदर भी वो वायरस पहुंच गया है। शायद यही वजह है कि जय श्री राम के नारे का इस्तेमाल करते हुए ये नाइजीरियाई छात्रों का विरोध कर रहे हैं, उनके साथ मारपीट कर रहे हैं। तो आप बताइए, जब ये वायरस, अ, उस मंदिर में पहुंच जाएगा, इस शिक्षा का मंदिर कहते हैं, चाहे विद्यालय हो या फिर यूनिवर्सिटी हो या कैंपस हो, उसको हम कहते हैं कि वहां पर शिक्षा मिलती है, यानी वो एक पवित्र स्थल है। और उस पवित्र स्थल में अगर कोई अपने धर्म के अनुसार अपना पूजा पाठ करता है, अर्चना करता है, इबादत करता है, नमाज पढ़ता है, तो वो गलत कैसे हो सकता है, ये समझ नहीं आ रहा है। लेकिन हाँ, ये जय श्री राम के जो जय श्री राम का नारा लगाने वाले जो बच्चे थे वहां पर, इन लोगों ने वहां पर हंगामा किया और इस तरीके से मार पिटाई की, जिस वजह से 60 नाइजीरिया, नाइजीरियाई लोग फरार हो गए। टाइम्स ऑफ इंडिया ने बाकायदे लिखा है, बाकायदे लिखा है कि अराउंड 60 नाइजीरियन स्टूडेंट और private university claim to have left the campus after they were allegedly thrashed and abused on the football field and in their hostel. सीधे तौर पर इसका मतलब है अराउंड 60 नाइजीरियन स्टूडेंट, यानी 60 नाइजीरियाई जो स्टूडेंट्स हैं जो प्राइवेट यूनिवर्सिटी क्लेम किया है, हैव लेफ्ट द कैंपस, यानी कैंपस को उन्होंने छोड़ दिया है। दे वर एलेगली, मतलब वो परेशान थे, उनको गालियां दी जा रही थी, उनको, उनके साथ मारपीट की जा रही थी फुटबॉल फील्ड में, अ, क्योंकि वहां जो हॉस्टल का फुटबॉल फील्ड है वहां पर। The, the foreign students of GD Goenka University said they feared, feared for their lives and were staying in various place of Delhi for the time being. वो सीधे तौर पर यूनिवर्सिटी का कहना है, यूनिवर्सिटी की तरफ से कहना है, the foreign students का कहना है कि इस यूनिवर्सिटी में रहने में दिक्कत हो रही थी, एक डर का भाव पैदा हो गया था, इसीलिए वो अलग जगहों पर जा रहे हैं। The temporary decision to leave comes almost a month after a group of Indian students staged a protest against their Nigerian counterparts of offering prayers on the football ground. ये सीधे तौर पर इसका मतलब है फुटबॉल ग्राउंड में जो वो लोग अपना प्रे कर रहे थे, नमाज अदा कर रहे थे, उस वजह से उनके, उनके साथ ये, अ, व्यवहार किया गया, जिस वजह से उन्होंने ये, अ, जो है छोड़ दिया है। दरअसल ये पूरी घटना जो है वो शुक्रवार की बताई जा रही है। शुक्रवार जब यूनिवर्सिटी में नाइजीरियाई छात्र फुटबॉल मैच खेल रहे थे, उसी दौरान विदेशी और भारतीय छात्रों के बीच झड़प हो गई, जिसमें दोनों तरफ से जमकर लाठी डंडे चले, जिसमें कुछ भारतीय छात्र भी गंभीर रूप से घायल हुए, ऐसा बताया जा रहा है। यह पहली बार नहीं है जब जीडी गोयनका यूनिवर्सिटी छात्रों में आपस में गुट में भिड़े हों। करीब एक महीने पहले भी नाइजीरियाई छात्र कैंपस में नमाज पढ़ने को लेकर ये दो गुटों में झड़प हो चुकी है। यानी पहले नमाज पढ़ने को लेकर, अ, जो है ये जय श्री राम जय श्री राम का नारा लगाकर, जो है परेशान किया गया। उसके बाद वो फुटबॉल मैच खेल रहे थे नाइजीरियाई छात्र, तो उन पर यह हमला किया गया। करीब ये एक महीने पहले हुआ था। पुलिस ने इस मामलों में दोनों पक्षों की शिकायत के आधार पर एक दूसरे के खिलाफ एफआईआर भी दर्ज कर ली। इस दौरान भारतीय छात्रों के साथ उनकी बहस हो गई। इस दौरान दोनों गुट आपस में भिड़े थे जब फुटबॉल मैच वहां खेला जा रहा था। भारतीय छात्रों की तरफ से घायल दिल्ली समालका निवासी सुल्तान खान ने पुलिस में शिकायत की। बताया शाम करीब पांच बजकर चालीस मिनट पर जब यूनिवर्सिटी कैंपस में घूम रहा था, उसी दौरान चार से पांच नाइजीरियाई मूल के स्टूडेंट आए और सुल्तान के साथ गाली गलौज करने लगे। ये चीजें लिखी गई है। लेकिन आप समझिए कि ये जो चीजें बताई जा रही दरअसल ये नमाज पढ़ने को लेकर जो बवाल हुआ था, उसी बवाल के बाद ये चीजें निकलकर सामने इस तरीके से मारपीट की गई है। तो अंदाजा लगाइए, कई लोग हैं जो ट्वीट कर रहे हैं, इस पर रिएक्शन भी लोगों के सामने आ रहे हैं, वो भी हम आपको दिखा रहे हैं इसी वीडियो पर। जो वीडियो दिखाई दे रहा है कैसे जो है नाइजीरियाई छात्रों पर हमला किया जा रहा है। सैयद शोएब लिखे, लिख रहे हैं कि दिल्ली के पास एक विश्वविद्यालय परिसर में नाइजीरियाई छात्रों पर हमला किया जा रहा है। हर वर्ष तीस हजार नाइजीरियाई छात्र पैसे देकर भारत में पढ़ने आते हैं। मतलब हर साल का यह आंकड़ा है कि तीस हजार छात्र नाइजीरिया आते हैं, नाइजीरिया से भारत आते हैं पढ़ने के लिए। पचास हजार भारतीय पैसा कमाने के लिए नाइजीरिया में रहते हैं। इससे आप समझ लीजिए नाइजीरियाई और नाइजीरिया और भारत का क्या संबंध है, इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। लेकिन ये अतिथि देवो भव, ये सारी चीजें खत्म कर दी गई हैं। मतलब सीधे तौर पर आप अंदाजा लगाइए। जहूर खान उन्होंने बाकायदे लिखा है कि अतिथि देवो भव, दिल्ली के पास स्थित एक विश्वविद्यालय परिसर में नाइजीरियाई छात्रों पर हमला किया गया। तीस हजार नाइजीरियाई छात्र पैसे देकर भारत पढ़ने आते हैं। वही बात लिखी गई है कि पचास हजार भारतीय नाइजीरिया में काम करने के लिए, पैसा कमाने के लिए जाते हैं। लेकिन ये जो किया जा रहा है, ये जिस तरीके की घटना, घटनाक्रम को अंजाम दिया जा रहा है, नमाज पढ़ने को लेकर जो बवाल किया जा रहा है, इसका आप अंदाजा लगाइए कि जो सड़क पर कल तक हो रहा था चीजें, जो गुरुग्राम में आपने देखा था, गुरुग्राम में कैसे एक जगह पर बवाल किया जा रहा था कि यहां नमाज अदा नहीं कर सकते, पुलिस से भी भिड़ गए थे बजरंग दल के कार्यकर्ता, वो आपने वीडियो भी हमने आपको दिखाया था। वो लोग, वो जहर कह सकते हैं, वो अब फैलने लगा। इसके पहले भी नोएडा में ऐसी खबर निकलकर सामने आई थी कि नाइजीरियाई छात्रों पर हमला हुआ था, पांच लोग गिरफ्तार हुए थे। तब सुषमा ने सीएम योगी से रिपोर्ट मांगी थी। ये ज्यादा पुरानी खबर नहीं, अट्ठाईस मार्च दो हज़ार सत्रह की खबर है, जब नोएडा में नाइजीरियाई छात्र पर हमला हुआ था। तो ये पहली बार ऐसा नहीं हुआ है। और ये जो विवाद अभी फुटबॉल मैच को लेकर हुआ, फुटबॉल इसी ग्राउंड में कुछ दिन पहले, यानी एक महीने पहले, जब वो लोग नमाज अदा कर रहे थे, नाइजीरियाई छात्र वहां नमाज अदा कर रहे थे, तब भी वहां बवाल किया गया था। तो आप अंदाजा लगाइए किस तरीके से नफरत को लगातार बढ़ावा दिया जा रहा है, कैसे नफरत बढ़ाई जा रही है, कैसे अतिथि देवो भव जो हमारा संस्कार है, जो हम अतिथि को देव की उपाधि देते हैं, उनकी मतलब उनको समझते हैं कि हमारे घर मेहमान आए तो उनको, उनका हम सेवा सत्कार करेंगे, जितना हो सकेगा उनके लिए करेंगे। लेकिन उस शायद परंपरा को ये जय श्री राम का नारा लगाने वाले लोग भूल रहे हैं। राम का नाम तो ले रहे हैं, लेकिन भगवान राम के भारत देश की परंपरा, उनकी संस्कृति को शायद ये लोग जो है भूल गए हैं। क्योंकि भगवान राम को भी आपने देखा था कैसे उन्होंने अतिथि देवो भव का उनके यहाँ कोई अतिथि आता था तो उसका सत्कार करते थे और चीजें करते थे। लेकिन नहीं, ये सिर्फ राम का नाम लेना जानते हैं, राम के पद चिन्हों पर चलना नहीं जानते हैं। और शायद इसीलिए लोग भारत की छवि को भी धूमिल कर रहे हैं, भारत की संस्कृति को धूमिल कर रहे हैं, भारत के संस्कार को धूमिल कर रहे हैं। The Live TV को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब जरूर करिए, बेल आइकन दबाइए ताकि सच खबरें आप तक पहुंचती रहे। नमस्कार।
The Live TV, सच सबसे आगे।